आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा, देश में कोविड महामारी की दर घटकर दो प्रतिशत हुई, मृत्यु दर विश्व में सबसे कम। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने इंदौर में आम बजट पर उद्योगपतियों और लोगों से चर्चा की। भोपाल के हस्तशिल्प को नई अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए राज्य सरकार राग भोपाली नाम से नए ब्रांड की शुरुआत करेगी। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज सुनिए राजगढ़ ज़िले में अति कुपोषित बच्चों को सेहतमंद बनाने के लिए शुरू किए गए अभियान पर खास रिपोर्ट। और पहाड़ों से आ रही बर्फीली हवाओं से ठिठुरा प्रदेश, नौ शहरों में तापमान लुढ़क कर तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कल नईदिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कोविड 19 के बारे में उच्च स्तरीय मंत्री समूह की बाईसवीं बैठक की अध्यक्षता की। बैठक के दौरान डॉक्टर हर्षवर्धन ने बताया कि भारत में कोविड महामारी के बढ़ने की दर घटकर दो प्रतिशत तक आ गई है और मृत्यु दर विश्व में सबसे कम एक दशमलव चार पाँच प्रतिशत है। उन्होंने कहा कि भारत में कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर बढ़कर पंचानवे दशमलव चार छह प्रतिशत हो गई है, जबकि जाँच करने की नीति से 10 लाख नमूनों पर कुल मामलों की दर घटकर छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत हो गई है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि अक्टूबर नवंबर के महीने में त्योहारों के बावजूद व्यापक परीक्षण करने, संक्रमण का पता लगाने और उपचार की नीति के कारण इस अवधि में संक्रमण के मामलों में कोई तेज वृद्धि नहीं देखी गई। स्वास्थ्य मंत्री ने लोगों से कोविड 19 महामारी से बचाव के नियमों का कड़ाई से पालन करने की अपील की। उन्होंने कहा कि देश में वैक्सीन के पहले सेट को प्राधिकृत करने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। उन्होंने पहले चरण में लगभग 30 करोड़ लोगों तक वैक्सीन पहुँचाने के लिए एक त्वरित टीकाकरण अभियान की आवश्यकता पर भी बल दिया। प्रदेश में कल कोरोना के एक हज़ार पिचासी नए मामले सामने आए हैं, जबकि पंद्रह लोगों की मौत हुई है। इसके बाद राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख तीस हज़ार दो सौ पंद्रह हो गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी कोरोना से संबंधित हेल्थ बुलेटिन में बताया गया है कि राज्य में अब तक दो लाख पंद्रह हज़ार दो सौ ग्यारह मरीज़ कोरोना को मात देकर अपने घर पहुँच चुके हैं। इनमें एक हज़ार चार सौ दस मरीज़ कल स्वस्थ हुए। अब प्रदेश में कोरोना के सक्रिय प्रकरण ग्यारह हज़ार पाँच सौ छत्तीस है। सबसे ज़्यादा प्रभावित इंदौर ज़िले में तीन सौ पंचानवे नए मरीज़ मिले। वहीं 433 मरीजों को स्वस्थ होने पर अस्पताल से छुट्टी दी गई। खंडवा में आठ लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अनूपपुर में एक, सतना में अट्ठारह, शिवपुरी में सात और श्योपुर में नौ नए मरीजों का पता चला है।
प्रदेश की आदिम जाति कल्याण मंत्री मीना सिंह ने प्रधानमंत्री के जन आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। उन्होंने लोगों से दो गज की सुरक्षित दूरी बनाने बार बार हाथ धोने और मास्क लगाने की अपील की है।
तो कोरोना की रोकथाम के लिए पूरे प्रदेश की जनता से जन समुदाय से मैं बहुत ही विनम्रता के साथ आग्रह करना चाहती हूँ कि देखिए, अगर हमको स्वस्थ रहना है तो नियमों का पालन करना पड़ेगा। जैसे कि कहीं भी जा रहे हैं या भीड़ में भी हैं तो मास्क ज़रूर लगा के रखना चाहिए और सैनिटाइज बीच बीच करते रहना चाहिए ताकि ये दो चीज़ अगर हम हर समय पालन करते रहेंगे तो मुझे लगता है कि कोरोना नज़दीक तक भी नहीं आ पाएगा। तो इसके रोकथाम के लिए हम सबको सजग रहना पड़ेगा।
आम बजट कैसा हो, इस पर केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने इंदौर में उद्योगपतियों, औद्योगिक संगठनों, वित्त से जुड़े लोगों और आमजनों से मुलाकात की। श्री ठाकुर ने आश्वासन दिया कि यहाँ मिले सुझावों को बजट में शामिल करने का पूरा प्रयास करेंगे। उन्होंने बजट एवं कोरोना के बाद की स्थितियों को लेकर कई सुझाव और शिकायतों पर भी विस्तार से चर्चा की। श्री ठाकुर ने कोरोना के कठिन समय में मोदी सरकार द्वारा किए गए कामों को विस्तार से बताया और कहा कि आने वाला बजट ऐतिहासिक होगा, क्योंकि ये इतनी बड़ी आपदा के बाद आने वाला बजट है। सांसद शंकर लालवानी ने केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री का धन्यवाद करते हुए कहा कि पहले बंद कमरों में बजट और देश की नीतियाँ बनती थी, लेकिन अब मंत्री खुद सभी से मिलने और बात सुनने यहाँ तक आए हैं। इस कार्यक्रम का आयोजन यंग इंडियंस संस्था ने किया था। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
प्रदेश में प्रधानमंत्री के लोकल के लिए वोकल की अवधारणा के अनुरूप भोपाल के हस्तशिल्प को नई अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए राज्य सरकार राग भोपाली के नाम से नए ब्रांड की शुरुआत कर रही है। भोपाल अपने जरी, जरदोजी और जूट के काम के लिए विख्यात है। अब इस काम को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नया बाज़ार उपलब्ध कराने के लिए यह पहल की जा रही है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हर जिले को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस तरह की पहल करने के निर्देश दिए हैं। भोपाल कलेक्टर अविनाश लवानिया ने बताया कि केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय ने भी भोपाल को जरी और जरदोजी के लिए क्लस्टर बनाने का निर्णय लिया है। भोपाल के गौहर महल में 26 से 30 दिसंबर तक राग भोपाली के नाम से एक प्रदर्शनी का आयोजन भी किया जा रहा है, जिसमें दिल्ली, मुंबई सहित विभिन्न शहरों के निर्यातकों की मौजूदगी में जरी, जरदोजी और जूट के बनाए सामान का प्रदर्शन होगा। राग भोपाली प्रदर्शनी में युवाओं और समाज के अन्य तबकों को जोड़ने के लिए स्थानीय लोकप्रिय खान पान के साथ साथ अन्य कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सीहोर ज़िले के नसरुल्लागंज के ग्राम भिलाई में आज वनाधिकार पट्टों का वितरण करेंगे। कार्यक्रम में 1216 वनाधिकार पट्टों का वितरण किया जाएगा। श्री चौहान इस अवसर पर नवनिर्मित कॉलेज भवन का कार्यक्रम स्थल से ही लोकार्पण करेंगे तथा जनसभा को संबोधित भी करेंगे। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के छिहत्तरवें अंक में आज सुनिए राजगढ़ ज़िले में अति कुपोषित बच्चों को सेहतमंद बनाने के लिए शुरू किए गए प्रोजेक्ट भविष्य अभियान पर विशेष रिपोर्ट। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है।
केंद्र सरकार के आकांक्षी जिलों में शामिल राजगढ़ में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा प्रोजेक्ट भविष्य चलाया जा रहा है। इसके तहत 1112 अति कुपोषित बच्चों को चिन्हित किया गया है, जिनको सेहतमंद बनाया जाएगा। विभाग की कार्यक्रम अधिकारी सुनीता यादव ने बताया कि तीन महीने के भीतर इन्हें सुपोषित करने का लक्ष्य रखा गया है।
हमने करीब 1112 बच्चों का चिन्हांकन किया है, जो अति कम वजन श्रेणी के बच्चे हैं, जिनको हमने विशेष रूप से अपनी निगरानी में रखा है और इन बच्चों को हम दवाई दवाइयां दे करके, उनकी भूख की जांच करके और विभिन्न चरणों से गुजार करके हम ये तय करते हैं कि इस बच्चे को हमको एनआरसी में भेजना है पुनर्वास के लिए अथवा हमको इसका सामुदायिक प्रबंधन करना है। तो हमारे यहाँ ये दोनों स्तर पर कार्य जारी है।
अभियान में अब तक 300 से ज्यादा बच्चों को गोद लिया जा चुका है। कलेक्टर नीरज कुमार सिंह ने भी हिरणखेड़ी गांव के पांच कुपोषित बच्चों को गोद लिया है। उन्होंने लोगों से भी ऐसे बच्चों के लिए आगे आने की अपील की है।
इसमें सभी अधिकारियों को इन्वॉल्व करके कुछ बच्चे उनकी निगरानी में उन्हें गोद दिए गए हैं, जिससे कि बच्चों के वजन पर निरंतर नजर रखी जा सके। मैं जिले के सभी नागरिकों से भी अपील करना चाहूंगा, गणमान्य लोगों से भी अपील करना चाहूंगा कि वो इस अभियान में आगे आएं और बच्चों को कुपोषण से बाहर निकालने के लिए उन्हें गोद लें।
केंद्र और राज्य सरकार द्वारा कुपोषण को खत्म करने के लिए कई योजनाएं चलाई जा रही हैं। ऐसे में जिम्मेदारी समाज की भी है कि वो आगे आकर जरूरतमंदों को इनका लाभ दिलाने में मददगार बने। अच्छी खबर के लिए राजगढ़ से कमल खस के इनपुट के साथ भोपाल से मैं राशिद अहमद खान।
उत्तर भारत के पहाड़ों से मैदानी इलाकों की आ रही बर्फीली हवाओं से प्रदेश ठिठुरने लगा है। यहाँ पर न्यूनतम तापमान तीन डिग्री तक पहुँच गया है। ग्वालियर, चंबल, सागर और रीवा संभाग शीतलहर की चपेट में आ चुके हैं। कल भोपाल में सीजन की सबसे सर्द रात रही। यहाँ न्यूनतम तापमान छह दशमलव छह डिग्री पर पहुँच गया है। प्रदेश में सबसे कम तापमान उमरिया में तीन डिग्री रिकॉर्ड किया गया। राज्य के नौ शहरों में न्यूनतम तापमान तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। जबलपुर, सागर और गुना में शीतलहर चली। वहीं धार और राजगढ़ ज़िले में कोल्ड डे रहा। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में सर्दी का असर और बढ़ने का अनुमान जताया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा, देश में कोविड महामारी की दर घटकर दो प्रतिशत हुई, मृत्यु दर विश्व में सबसे कम। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने इंदौर में आम बजट पर उद्योगपतियों और लोगों से चर्चा की। भोपाल के हस्तशिल्प को नई अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए राज्य सरकार राग भोपाली के नाम से नए ब्रांड की शुरुआत करेगी। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज आपने सुनी, राजगढ़ ज़िले में अति कुपोषित बच्चों को सेहतमंद बनाने के लिए शुरू किए गए अभियान पर खास रिपोर्ट और पहाड़ों से आ रही बर्फीली हवाओं से ठिठुरा प्रदेश, नौ शहरों में तापमान लुढ़क कर तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।